अक्सर ये देखा गया है कि महिलाएं अपने इस्किन और ब्यूटी का बहुत ही अच्छे से खयाल रखती हैं लेकिन जब बात पुर्शों की आती है तो वो इस मामले में बहुत ही लापरवा होते हैं नतीजन पुर्शों की इस्किन और ब्यूटी धीरे धीरे धलती चली जाती है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि पुर्शों की इस्किन और महिलाओं की इस्किन में बहुत ही फर्क होता है जहां एक तरब महिलाओं की इसकन सौफ्ट और पतली होती है तो वहीं पुर्षों के इसकन मोटी और सक्त होती है ऐसे में पुर्षों को तो महिलाओं से भी ज़्यादा अपने इसकन का ख्याल रखना चाहिए वैसे हम आपको एक बात और बता दें कि पुरुष रोजमर्रा की लाइप में कई लापरवाही बरतते हैं जिससे कि उनके इस्केन खराब जल्दी होती है मसलन जब वो बाइट चलाते हैं तो अपने हाथो या फिर मुह को ढखना पसंद नहीं करते हैं इसके अलावा स्पोर्ट सो बगारा खेलते समय भी वो इस कुन को लेकर बहुत ही लापरवा होते हैं इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको कुछ ऐसे ब्यूटी टिप्स बताने जा रहे हैं जो खास तोर पर पुर्षों के लिए ही है तो चलिए आपको बताते हैं पुर्षों के ब्यूटी टिप्स के बारे में पहला जब भी घर से कहीं बाहर जाएं तो अपने चेहरे और हाथों को ढख लें साथी अगर आप धूप से बाहर निकल रहे हैं तो चेहरे पर सन इसकीन क्रीम लगाना बिलकुल भी न भूलें इससे आपकी तवचा धूप में भी खराब नहीं होगी और साथी इसकीन टोन भी डाउन नहीं होगा दूसरा दिन भर घर से बाहर रहने की वज़ा से हमारे इसकीन के रोम छिद्रों में धूल मिट्टी के कण जमा हो जाते हैं ऐसे में ये ना सिर्फ इसकीन को नुक्सान पहुचाते हैं बलकि आगे चल कर पिमपल आने का कारण भी बनते हैं इसलिए हमारी आप से सलाह यही रहेगी कि आप दिन में जितना अधिक हो सके अपने चेहरे को साफ पानी से जरूर धोएं खास करके कि जब आप कहीं घर से बाहर आ रहे हों तब चेहरा धोना बिल्कुल भी न भूलें ऐसा करने से आपके सकीन पर जमे हुए धूल मिट्टी के कण निकल जाएंगे और त्वचा को नुक्सान नहीं होगा तीसरा अगर आप चेहरे को स्मूथ बनाना चाहते हैं तो ये उपाय करें कि सबसे पहले कच्चे दूद में रूई डूबा कर चेहरे पर लगाएं अब दस मिनिट बाद इसे साफ पानी से धोलें अब एक कटोरी में दो चम्मच बेसन, एक चम्मच दही, आधा चम्मच, शहद, चार बूंदे, निम्बू का रस और कुछ बूंदे गुलाब जल की मिला लें इसके बाद से अच्छे से मिक्स करके और अपने चेहरे पर लगा लें अब 20 मिनट के बाद चेहरे को ठंडे पानी से मसाज करते हुए धोलें इस उपाय से आपके चेहरे की कंसी भी अच्छे से सफाई होगी और साथी साथ वो सौफ्ट हो जाएगी ये उपाय भविशे में पिम्पल का आना भी बंद कर देगा चोथा, चेहरे में गोरा पन लाने या फिर इसकीन टोन को लाइट करने के लिए ये उपाय करें कि एक टमाटर को बीच में से आधा काट लें अब इस टमाटर के गिले हुए भाग को हल्दी में लगा दें इससे चेहरे की मौलिश करें ऐसा पांच से दस मिनट तक करें और चेहरे को धोलें इससे आपके चेहरे में तुरंत ही निखार नजर आने लगेगा क्यूरेन हेल्थ डेक्स से बिनितराय की रिपोर्ट